जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ अपने घर के मेन गेट पर ये एक काम ज़रूर कर लेना, एक दिन में काली माता आएगी। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आप लोग सही सुन रहे हो और जो काम मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रही हूँ वो काम आप लोगों को करना होगा। अगर आप चाहते हैं कि माता काली हमारे पास आए, हमारे घर में आए, तो ये काम आप लोगों को ज़रूर करना होगा, वो भी अपने घर के मेन गेट पर, ठीक है। ये जो चौखट होती है ना, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है और चौखट के द्वार से ही कोई भी देवी देवता या फिर कोई भी इंसान, कोई भी रिश्तेदार चौखट के द्वार से ही तो आता है। ऐसे ही बस देवी देवता का भी वो है कि वो भी चौखट के द्वार से ही आते हैं। तो चौखट के द्वार पर आप लोगों को क्या करना है काम, जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो दोस्तों, बताने से पहले मैं आप सभी को एक बात और बता देती हूँ, जो मैंने अपना न्यू चैनल क्रिएट किया है भक्ति मार्ग ज्ञान, उस चैनल को आप किसी ने भी सपोर्ट नहीं करा, ठीक है, और ना ही आप किसी ने अभी तक सब्सक्राइब करा है। तो सिर्फ छः जने हैं जो कि सब्सक्राइबर हैं और उन सभी को मैं दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ, क्योंकि वो छः उस चैनल से जुड़े। तो उन माता काली से यही विनती करूँगी कि उनकी मनोकामना माता काली जल्द से जल्द पूरी करे, जैसा वो चाहते हैं उनको वो ही चीज़ प्राप्त हो। तो अब मैं आप लोगों को भी कह देती हूँ कि आपको भी भक्ति मार्ग यूट्यूब जो चैनल है उस चैनल से आपको जुड़ जाना है और वहाँ पर माता काली की पिक्चर्स लग रही है, उसको देखकर आप जुड़ जाएंगे उस चैनल से। और फिर मैं आपको उस चैनल पर हर एक चीज़ का ज्ञान देती रहूँगी। तो जल्दी से जाएं, उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वहाँ पर आपको नई नई वीडियो हर एक देवी देवता की, भगवान की सभी वीडियो आपको वहाँ पर भी मिलती रहेगी। तो दोस्तों, मैं आपको जो काम बताने जा रही हूँ, ठीक है, वो काम है आपको जो करना है, जो अपने घर की मेन गेट होता है यानी कि चौखट जो होती है, उस चौखट पर आपको ये काम करना होगा जो कि आपको डेली ही करना हो करेगा, ठीक है। इससे देखो आपको दो चीज़ का फ़ायदा होता है, दो चीज़ का बेनिफिट होता है। मतलब कि जैसे एक तो माता काली की शक्ति आपके घर आएगी, ठीक है, माता काली आपकी चौखट के द्वार से होते हुए आपके घर में प्रवेश करे करेगी। और दूसरी चीज़, इस चीज़ का भी आप लोगों को फ़ायदा है कि आपके घर में माँ लक्ष्मी भी विराजमान होएगी साथ के साथ। यानी कि अगर आपके घर में पैसे देने की किसी भी चीज़ की तंगी रहती हो तो उस चीज़ से आप लोग हमेशा के लिए मुक्त हो सकते हो। जब आप ये उपाय करेंगे तो इसमें दो चीज़ का फ़ायदा होता है, एक तो लक्ष्मी आती है घर में और दूसरी ओर माता काली भी आपके मतलब घर में प्रवेश करती है। माता काली की बात नहीं, कोई भी देवी देवता हो वो भी आपके घर में उसी द्वार से ही प्रवेश करेगा जहाँ पर आप ये काम करोगे। तो मैं आप सभी भक्तों को बता देती हूँ कि आपको क्या काम करना है। अपनी चौखट पे आप लोगों को काले कपड़े में, ठीक है, काले कपड़े में आपको अपनी चौखट पर दो लौंग दो लौंग ले लेनी है, एक साबुत सुपारी ले लेनी है। साबुत सुपारी जो पान में माता को भोग में चढ़ाते हैं, साबुत सुपारी वो आपको कहीं भी दुकान पे मिल जाएगी। दो लौंग, एक साबुत सुपारी और एक जायफल, ठीक है, ये तीन चीज़ आपको ले लेनी है। <clears throat> तीन चीज़ लेने के बाद आपको क्या करना है, एक काले कपड़े में पोटरी सी बना के, छोटी सी पोटरी टाइप में उसको अपने मेन गेट पर टांग दे रस्सी से बांध के, ठीक है। और माता काली का सात बार उस मंत्र, मतलब माता काली का कोई भी बीज मंत्र हो या आपके पास गुरु मंत्र हो, उस मंत्र का सात बार जाप करके अपने घर की जो मेन गेट है, जहाँ से आपके रिश्तेदार आते हैं, जो मेन गेट तो आपको पता ही होगा अपने घर का कौन सा मेन गेट होता है, तो वही मेन गेट पे आपको उस पोटरी को बांध देना है रस्सी से, ठीक है। और ऐसे बांधना है कि किसी को ना तो कोई शक हो ना कि कुछ पता चले, तो बांध देना है उसको। तो बांधने के बाद आपको बस सात बार ही मंत्र का जाप करना है। करने के बाद आपके घर में देख लेना माता काली उसी दिन से ही प्रवेश करने लग जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि माता काली हमारे घर में आए, हमारे घर में, हमारे घर को ठीक करे, हमारे घर के सारे काम सिद्ध करे, तो ये काम आप लोग ज़रूर कर लेना जो मैं आपको इस वीडियो में बता रही हूँ, ठीक है। और आपको सुबह एक काम और करना होगा, अगर आप लक्ष्मी माता को भी अपने घर में विराजमान करना चाहते हैं, पैसे धेले की तंगी रो रहती हो आपके घर में, कर्जे पे कर्जा बढ़ रहा हो, तो सुबह के टाइम चार बजे उठकर अपने घर की जो मेन चौखट है उस पर ना आपको लोटे में, एक छोटा लोटे में पानी भर लेना है। फिर उसके अंदर आपको थोड़ा सा गंगा जल डाल लेना है। गंगा जल डालकर आपको थोड़ा थोड़ा दोनों किनारों पर सेराना है पानी, ठीक है। माँ काली का नाम लेके, माँ लक्ष्मी का नाम लेके, हे माँ काली मेरे घर में आओ, हे माँ लक्ष्मी मेरे घर में विराजमान हो। और माता काली से ही बोल दो, हे माता काली माँ लक्ष्मी को मेरे घर लेकर आओ, मेरे घर में विराजमान कराओ। ऐसे माता काली को आप बोल दोगे, माता काली खुद लेकर आएगी माँ लक्ष्मी को आपके घर में, ठीक है। तो ये काम है आपको जो करना है, अपने मेन गेट पर ही करना होगा आपको ये काम, क्योंकि जो मेन गेट होता है घर का, उससे ही कोई भी बंदा प्रवेश करता है घर में, ठीक है। जैसे हम लोग इंसान हैं, हम भी मेन गेट से तो प्रवेश करते हैं कि हम छत से आ जाते हैं उतर के, ये बताओ। तो ऐसी तरीके से मेन गेट से ही देवी देवता आते हैं। और जब जब आप पूजा पाठ करते हो तो इस बात का भी ध्यान रखना कि मेन गेट पर आपके कोई ना आए, ठीक है, क्योंकि रास्ता उनको होना चाहिए, देवी देवताओं को आने के लिए रास्ता देना चाहिए, तभी देवी देवता विराजमान होते हैं। तो इस बात का भी ध्यान रखना, जब भी कभी आप पूजा पाठ करते हो अपने घर में, तो मेन गेट पे आपके कोई भी आपकी फैमिली मेम्बर नहीं आना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को बिल्कुल अच्छे तरीके से समझा दिया है और आपके समझ में भी आ गया होगा। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी करें, खुश रहें आप और खुश रहे आपका परिवार। जय माता की, ओम नमः शिवाय।